नमस्ते, जोहार। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं gujiya की recipe लेके आई हूँ और इसके लिए मैं रबड़ी बना, घर पे ही बनाने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ एक लीटर दूध ले लिया है और इस दूध को हमें लगातार चलाते हुए इसे पका लेना है। तो दूध हमारी जब तक खौल रही है, मैंने यहाँ पे लगभग दो कटोरी मैंने maida लिया है और ये मेज़रमेंट के अनुसार ये हाफ के जी maida है और हाफ के जी maida में मैंने लगभग 125 ग्राम देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। घी को मैंने बस हल्का सा गर्म कर लिया था, हमें ज़्यादा घी को गर्म नहीं करना है। और देसी घी को गर्म करके फिर आप इसे अच्छे तरीके से हमें मिला लेना है। अगर आप के पास देसी घी हो तो आप इसे देसी घी में ही बनाएं, तभी ये जो है काफ़ी ज़्यादा खास्ता बनेगी और इसका जब टेस्ट भी जो है फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है, जो इसकी खुशबू घी की काफ़ी अच्छी आती है। तो आप देखें ये जो घी जब मैंने मिलाकर दी, आप देख रहे होंगे कितनी अच्छे तरीके से इसमें घी मिल चुका था। और अब मैं इसमें पानी डालकर इसका अच्छा एक डो बनाकर तैयार कर ले रही हूँ। ज़्यादा गीला भी आपको डो नहीं करना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं डो तैयार करना है। तो आप देखें इस तरीके से हमें डो बनाकर तैयार कर लेना है। और मैंने उसे ढककर छोड़ दिया रेस्ट होने के लिए। इधर मैं रबड़ी को भी मैं देख ले रही हूँ, तो ये ऑलमोस्ट हमारी जो बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है, तो ये तैयार हो चुकी है। तो मैंने इसे निकाल लिया और सेम कढ़ाई में मैंने देसी घी डाला है और इस घी में मैं सूजी का, सूजी को डालकर हमें बिल्कुल सूजी को ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो मैं सूजी को भी अच्छे से ब्राउन होने तक फ्राई कर ले रही हूँ। आप देखें सूजी का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो सूजी को अब मैं निकाल ले रही हूँ। तो मैंने इस सूजी को भी एक थाली में सूजी और रबड़ी दोनों ही चीज़ों को मैंने निकाल लिया है और सूजी को मैं फैला दे रही हूँ ताकि सूजी हमारी ठंडी हो जाए। और इधर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं जिसे कि मैं घी में फ्राई कर ले रही हूँ। तो ड्राई फ्रूट काजू और पिस्ता मैं यहाँ डाल रही हूँ। आप अपनी पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ मैंने एक सूखी नारियल है उसे मैंने लिया है, जिसे कि गड़ी भी बोला जाता है, और इसे मैं कद्दूकस कर ले रही हूँ। तो जब आप इस तरीके से नारियल का यहाँ इस्तेमाल करेंगे तो इससे फ्लेवर जो है काफ़ी अच्छा आता है, जो हम कद्दूकस करके डालते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा किशमिश लिया हुआ है, तो किशमिश को भी बिल्कुल बारीक टुकड़ों में हमें काट लेना है। तो इस तरीके से बिल्कुल इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में मैं काट ले रही हूँ ताकि जब सारे मसाले को मैं मिलाऊंगी तो इससे जो फ्लेवर है काफ़ी अच्छा आएगा। और मैंने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे थे ये भी ठंडी हो चुकी थी, तो इसके बाद इसे भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया। तो इस तरीके से बिल्कुल बारीक टुकड़ों में आप ड्राई फ्रूट्स जो भी इस्तेमाल करेंगे बारीक टुकड़ों में आप इसे काट लीजिएगा।
तो ये जो है हमारे ड्राई फ्रूट्स भी लगभग कट ही चुके हैं। और अब जो हमारी जो सूजी मैंने जो ठंडी होने दी थी तो सूजी भी हमारी ठंडी हो चुकी है। अब मैं सारी ड्राई फ्रूट्स को इस सूजी में और जो मैंने यहाँ पे रबड़ी रखी है आ, सारी चीज़ों को एक साथ मैं डाल दे रही हूँ। तो ये सारी चीज़ों को ही मैंने डाल दिया यहाँ पे और लगभग सौ ग्राम मैंने चीनी लिया था। इस चीनी को अभी मैंने मिक्सी के जार में डालकर इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। और लगभग डेढ़ चम्मच मैं इलायची का पाउडर का यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आप जब चीनी का इस्तेमाल करें, चीनी का बुरा भी ले सकते हैं, नहीं तो अगर आपके पास ना हो तो इस तरीके से आप मिक्सी के जार में डालकर इसका पाउडर बनाकर आप इसका यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हमें सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से बिल्कुल मिला लेना है ताकि जो खोवा है, ड्राई फ्रूट्स हैं और सूजी है, सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाए। तो आप देखिए जब ये मिल गई तो आपको दिख रहा होगा ये जो सूजी भी मिल गई तो सब गीली गीली टाइप की हो गई है। तो ये बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है इस तरीके से अगर आप बनाते हैं तो। इधर मैंने मैदे को भी एक बार चेक कर लिया तो मैदा हमारा बिल्कुल अच्छे से फूल कर सेट हो चुका था। तो मैंने एक बार फिर से इसे मसल कर अच्छे से मिला लिया है तो ये मिल चुकी है। और अब मैं इसे दो लोइयों में काट ले रही हूँ और फिर इसकी छोटी छोटी हमें लोइयाँ बना लेनी है। तो अभी फ़िलहाल मैं थोड़ी सी लोइयाँ अभी बनाकर काट कर और बनाकर अभी तैयार कर लेती हूँ। तो इसके लिए पहले हमें लोइयाँ काट लेनी है और मैं लोई, कुछ लोइयों को काट कर कुछ पूड़ियाँ इसमें हमें बेल कर हमें तैयार कर लेनी है। इस तरीके से बनाने से क्या है कि हमारी जो गुजिया है जल्दी बनकर तैयार होगी। तो मैं कुछ पूड़ियों को बनाकर अभी बेलकर एक साथ बेलकर मैं रख लूँगी। उसके बाद मैं इसकी, इसके अंदर सूजी और जो मावा मैंने रखा है उसकी फिलिंग करूँगी। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसे बनाने के लिए सांचे का यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ। तो मैं अलग अलग सांचे में इसे बनाने वाली हूँ। तो अगर आप चाहें तो हाथ से भी बना सकते हैं, लेकिन अगर सांचे से बनाते हैं तो ये काफ़ी अच्छी बनती है और इसे आप अलग अलग शेप्स में बना सकते हैं। क्योंकि मैं जो आज ये गुजिया बना रही हूँ बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बना रही हूँ। तो बच्चे जब के टिफ़िन में जब मैं उनकी लंच देती हूँ उसके साथ ही हमें कुछ स्नैक्स भी देने की ज़रूरत पड़ती है। तो कभी कभार मेरे बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद है तो ये गुजिया बना के मैं स्टोर करके रख दूँगी ताकि बच्चे को मैं लंच में भी इसे दे सकूँ। तो इसके लिए मैंने इसे डिफरेंट शेप देकर मैंने बनाया है ताकि बच्चे जो है अलग अलग शेप्स में पर डे ले जा सकते हैं। और इस तरीके से अगर आप बनाते हैं तो बच्चों को ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। तो इस तरीके से मैंने इसे इसमें भर लिया था, आप देखें। और फिर चारों तरफ से मैंने पानी लगा दिया था ताकि ये जो अच्छे तरीके से किनारे इसके चिपक जाए। तो आप देखें कितने अच्छे से चिपक भी गए हैं और इसकी डिज़ाइन कितनी अच्छी लग रही है। तो इसी तरीके से सारे जो अलग अलग शेप्स में हैं सारे शेप्स को मैं इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लूँगी। तो कई बार हम जब हम हाथ से जब गुजिया को बनाते हैं, उसकी जो डिज़ाइन बनाते हैं, तो कई बार हमारी जो गुजिया जब तेल में हम फ्राई करने के लिए डालते हैं तो वो उसकी जो मुंह है खुल जाती है और इसकी जो अलग अंदर वाली जो फीलिंग है वो बाहर की ओर निकल जाती है, जो हमारे तेल को ख़राब कर देती है। तो अगर आपके पास अवेलेबल हो सांचा तो आप सांचे में ही डालकर बनाएं, आपकी एक भी गुजिया ख़राब नहीं होगी। क्योंकि मैंने इतनी सारी गुजिया बनाई लेकिन मेरी एक भी गुजिया नहीं फटी थी, सारी बिल्कुल परफेक्ट बनी थी और मेरा तेल भी बिल्कुल भी नहीं ख़राब हुआ था। तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। बाकी जो अलग-अलग शेप्स भी हो गए तो बच्चे भी काफ़ी खुश हो गए। तो देखिए मैंने सारे मैंने दो तीन तरह के अलग-अलग शेप्स वाली गुजिया को मैंने इधर बना लिया था। इधर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल को आपको बिल्कुल बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में से आपको नहीं पकाना। आप देखें ऑयल बस हल्का जब आपका गर्म हो तो उसी टाइम आप इसे डाल दें और गैस का फ्लेम भी आपको मीडियम रखना है, इसे तेज़ फ्लेम में नहीं बनाना, तभी ये अच्छे से खास्ता क्रंची बनेगी और अच्छे से अंदर से भी पकेगी। तो ये जो है गुजिया देखिए बिल्कुल ब्राउन हो चुका था, कलर इसका जब चेंज हो गया तो मैंने इसे निकाल दिया। तो मैंने फिर ये दूसरा बैच भी इसमें डाल दिया है। तो सेकंड टाइम मेरा जो तेल है, जो बहुत ज़्यादा ऑयल हमारा गर्म हो गया था, तो मैंने गैस को इसलिए गैस मैंने बंद कर दिया है और बंद गैस में ही मैं लगातार इसे चलाते हुए पका रही हूँ। तो फाइनली ये भी हमारी गुजिया जो सेकंड बैच वाली भी गुजिया हमारी बहुत अच्छी बनी थी और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनी थी। तो इस तरीके से इसको आप अगर बनाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनेगी। बाकी अंदर की जो इसकी जो मैंने मसाले तैयार किए हैं वो भी बहुत ही टेस्टी था। तो इस तरीके से अलग-अलग शेप्स में मैंने इसे तैयार किया। तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं ये कितना ज़्यादा क्रंची बना है।
मेरी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।